Hello everyone, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में एक न्यू वैकेंसी के बारे में बताना बताने वाला हूँ, जो कि आ रहा है Baroda यूपी बैंक की तरफ से। इसमें अप्रेंटिस के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं, जिसमें आप अप्लाई करके अप्रेंटिस कर सकते हैं। इसमें केवल सिंगल एग्जाम होगा और इसका सिलेक्शन प्रोसेस, एग्जाम पैटर्न क्या है, आगे की वीडियो में बताएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, हमने Baroda UP bank की ऑफिशियल वेबसाइट से अप्रेंटिस वाला जो नोटिफिकेशन आया है उसको डाउनलोड कर लिया है। आप लोग भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये वैकेंसीज हैं, engagement of apprenticeship apprentice under the apprenticeship act 1961। तो इसके तहत ये वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें ऑनलाइन registration जो स्टार्ट होगा वो 5 मार्च से स्टार्ट होगा, 15 मार्च तक चलेगा। कहने मतलब आपके पास 10 दिन का टाइम है, आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए इसमें एक बात ध्यान देने वाली है, क्योंकि ये वैकेंसीज जो है वो Baroda UP bank के लिए है, तो इसमें केवल यूपी के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये उत्तर प्रदेश के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें कोई भी लोकल लैंग्वेज हिंदी, उर्दू या संस्कृत चल सकता है। एससी के लिए बावन वैकेंसीज हैं, एसटी के लिए तीन हैं, ओबीसी के लिए सिक्सटी सेवन वैकेंसीज हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए पच्चीस हैं और अनरिजर्व के लिए एक सौ तीन वैकेंसीज हैं। तो टोटल ढाई सौ वैकेंसीज निकाली गई हैं Baroda UP bank में अप्रेंटिसशिप के लिए। जब आप इस अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करेंगे तो इसमें इसमें देखिए जो तीन लैंग्वेज दिया गया है, इसमें से कोई एक लैंग्वेज आपको वहाँ पर चूज करना पड़ेगा, हिंदी, उर्दू या फिर संस्कृत। और देखिए यहाँ पर एक चीज़ और मेंशन किया गया है, जैसे टोटल ढाई सौ सीट हैं, ढाई सौ वैकेंसीज हैं, तो इसमें हर रीजन के लिए ट्रेनिंग सीट निर्धारित किया गया है। तो ट्रेनिंग सीट जो है कुछ इस प्रकार से है, आप लोग पीडीएफ में देख लीजिएगा। बलिया से छः लोग, बस्ती में आठ, देवरिया में सात, फैज़ाबाद में बारह, गोरखपुर में आठ, गोरखपुर में सात, फिर खलीलाबाद में सात, महाराजगंज में सात, प्रतापगढ़ में बारह। तो इस प्रकार से जो है अलग अलग जगहों पर अलग अलग ट्रेनिंग का सीट अवेलेबल है। अगर हम एज लिमिट की बात करें तो इसमें एज लिमिट जो है अट्ठारह से अट्ठाईस साल, मतलब कि अट्ठारह से अट्ठाईस साल के बीच के हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है कि इसमें कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, मतलब कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो होना चाहिए वो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, वो किसी भी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। मतलब आप अगर स्नातक के छात्र हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपका ग्रेजुएशन परसुइंग में नहीं, कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो ये हो गया एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, मतलब ग्रेजुएशन किए हुए स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें बात आती है कि ट्रेनिंग आपका कितने दिन के लिए होगा। तो इसमें जो, क्योंकि अप्रेंटिसशिप है तो इसमें आपको बारह महीने के लिए ट्रेनिंग दिया जाएगा।
अब इसमें बात आती है कि Salary की, तो Salary कितना मिलेगा, चूँकि अप्रेंटिस है तो इसमें स्टाइपेंड मिलता है आपको। तो जो भी कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल, इसके लिए मतलब शॉर्टलिस्टेड होंगे, जो भी इसमें अप्रेंटिस करेंगे उसकी Salary जो होगी वो नौ हज़ार पर मंथ होगी। और इसमें लिखा गया है कि जो अप्रेंटिसशिप कैंडिडेट होंगे, अप्रेंटिसशिप कर रहे होंगे, उनको जैसे कि बैंक में जो परमानेंट होते हैं उनको कई प्रकार का अलाउंस दिया जाता है, बेनिफिट मिलता है। तो इसमें अप्रेंटिसशिप के लिए जो कैंडिडेट आएंगे उनको किसी भी प्रकार का अलाउंस या बेनिफिट नहीं दिया जाएगा। अब बात आती है कि इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो बहुत ईजी सिलेक्शन प्रोसेस है इसका। केवल सिंगल एग्जाम होगा जो कि रिटन होगा और वो ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। और उसके बाद जो भी आपका लैंग्वेज रहेगा, जैसे हमने आपको बताया इसमें तीन लैंग्वेज के लिए बताया गया है, हिंदी, उर्दू और संस्कृत। तो भी आप तो आप जो भी लोकल लैंग्वेज आप चूज किए रहेंगे उसी पर आपका एक टेस्ट भी होगा, मतलब लोकल लैंग्वेज का एक टेस्ट होगा। देखिए ऑनलाइन रिटन टेस्ट में जो होगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, जिसमें सिलेबस की बात करें तो जनरल अवेयरनेस से 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 मार्क रहेंगे और 25 क्वेश्चन को आपको 15 मिनट में सॉल्व करना होगा। और जनरल इंग्लिश या फिर हिंदी जो भी आप चुनेंगे उसका 25 क्वेश्चन 25 मार्क का। न्यूमेरिकल एबिलिटी चेक किया जाएगा, 25 क्वेश्चन 25 मार्क का रहेगा, रीजनिंग रहेगा 25 क्वेश्चन 25 मार्क का। तो इसमें टोटल 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 मार्क रहेगा और आपको एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। अब यहाँ पर सिलेबस में जो दिया गया है जनरल इंग्लिश जनरल हिंदी, तो आप लोगों को कंफ्यूजन होगा कि जनरल इंग्लिश होगा जनरल हिंदी होगा। तो आपको बता दें आप दोनों में से कोई किसी एक को चूज कर सकते हैं, या फिर जनरल इंग्लिश या फिर जनरल हिंदी। इसमें देखिए एक चीज़ और मेंशन किया गया है, जितना भी टेस्ट होगा आपका वो जिसमें जैसे इसमें टाइम मेंशन किया गया है, जैसे कि टाइम मेंशन किया गया है कि जनरल अवेयरनेस को जो क्वेश्चन होंगे 25 क्वेश्चन होंगे, 15 मिनट आपको सॉल्व करने होंगे, 15 मिनट से ज़्यादा आपको टाइम नहीं दिया जाएगा। तो सभी टेस्ट के लिए जितने भी टेस्ट यहाँ पर है, general awareness, general Hindi, general English, numerical ability, इन सब के लिए अलग अलग टाइम है। ऐसा नहीं है कि सब एक ही में करके दे दिया जाएगा और आपको एक घंटे का टाइम मिल जाएगा। इसमें अलग अलग पंद्रह पंद्रह मिनट का टाइम दिया जाएगा, तो उसमें आपको ही सॉल्व करना होगा। और इसमें बता दें आपको नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, इसमें हाँ, मतलब कि negative marking one of fourth जो है नेगेटिव मार्क रहेगा इसमें। और मतलब एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो उसका नंबर डिडक्ट हो जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव। अब बताती है अगर इसमें आपका शॉर्टलिस्टेड होते हैं तो एग्जाम सेंटर कहाँ होगा, मतलब अप्लाई करने के बाद एग्जाम सेंटर कहाँ होगा। तो एग्जाम सेंटर देखिए ज़्यादा दूर नहीं है, इस दिया गया है, केवल पाँच एग्जाम सेंटर है वहाँ पर होगा। उत्तर प्रदेश में अगर बात करें स्टेट यूपी का है तो प्रयागराज में हो सकता है इसका एग्जामिनेशन सेंटर, बरेली में या फिर गोरखपुर या फिर कानपुर या फिर वाराणसी। तो ये एग्जाम सेंटर यहाँ पर टेंटेटिव दे दिया गया है। इसके बाद देखिए इसमें दिया गया है कि अगर एग्जाम, एग्जाम हो जाता है, एग्जाम के बाद सिलेक्शन आपका हुआ कि नहीं, ये सारी चीज़ें बैंक की वेबसाइट पर अवेलेबल रहेंगी। अब इसमें एक चीज़ और आपको बता देते हैं कि जो आपका टेस्ट होगा लोकल लैंग्वेज का, जैसे कि आपका लोकल लैंग्वेज हिंदी है तो इसमें क्या टेस्ट किया जाएगा, इसमें यही टेस्ट किया जाएगा कि आपका रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग और अंडरस्टैंडिंग किस को मतलब किस लेवल का है हिंदी सब्जेक्ट, हिंदी लैंग्वेज में। तो यही सब इसमें मतलब कि चेक किया जाएगा। हिंदी आपका रीडिंग, यहाँ पर देखिए दिया है reading, writing, speaking and understanding, ये सब चीज़ें चेक की जाएगी टेस्ट ऑफ लोकल लैंग्वेज में।
फिर देखिए यहाँ पर दिया गया है मेडिकल एग्जामिनेशन। मेडिकल एग्जामिनेशन कोई कठिन काम नहीं है, केवल मतलब कि जो बैंक की रिक्वायरमेंट होती है कि इस प्रकार का मेडिकली आपको फिट होना चाहिए, बस वही आपको यहाँ एक सर्टिफिकेट लगाना होगा कि आप मेडिकली फिट हैं। अब देखिए यहाँ पर फीस की बात की जा रही है तो फीस कितना लगेगा आपको अप्लाई करने का। तो अगर जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो चार सौ पचास रुपये फीस लगेगा और S C, S T, P W B D की बात करें तो आपको सौ रुपये फीस लगेगा और ये फीस जो है वो नॉन रिफंडेबल है। तो एक छोटा सा नोटिफिकेशन था आप लोगों के लिए, अगर कोई भी कैंडिडेट स्नातक पास है मतलब ग्रेजुएट है तो आप इसकी अप्रेंटिस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, खासकर वो जो बैंक क्षेत्र में या किसी प्रकार के मतलब कि कंप्यूटर संबंधित क्षेत्र में जाना चाहता है उसके लिए काफ़ी अच्छा ये है। अगर आप एक साल का इसमें अप्रेंटिस कर लेते हैं, इन फ्यूचर कभी भी आप किसी प्राइवेट बैंक या गवर्नमेंट बैंक, गवर्नमेंट बैंक की बात छोड़ो, प्राइवेट बैंक में अगर आप कोई भी अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर जो आपका अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट मिलेगा, जो आपका एक्सपीरियंस होगा एक वन एक साल का, वो बहुत काम आएगा। तो आप इसके लिए अप्लाई कर दीजिए। केवल एक, केवल सिंगल एग्जाम होगा, उसमें अगर आप क्रैक करते हैं उसको तो आप इसके लिए शॉर्टलिस्टेड हो जाएंगे। तो अब हम मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नए टेक्निकल जॉब से अपडेट के साथ। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, क्योंकि ज़्यादातर नोटिफिकेशन जो आती हैं उसका वीडियो नहीं बना पाते हैं तो हम अपने टेलीग्राम पर सेंड कर देते हैं। और हमारे चैनल पर अभी अप्रेंटिस के लिए जितनी भी वैकेंसीज आ रही हैं उन सबको हम आपको बताते जा रहे हैं।